संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने पीटीआई वीडियो से बात करते हुए कहा कि G20 शिखर सम्मेलन भारत के लिए अपनी विरासत और संस्कृति को दुनिया के सामने दिखाने का शानदार मौका है। लेखी ने कहा कि 220 से ज़्यादा कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं और शिखर सम्मेलन में भाग लेने वाले विदेशी प्रतिनिधियों के जीवन साथियों के लिए क्यूरेटेड खरीदारी अनुभव सहित विभिन्न व्यवस्थाएँ की गई हैं।
G20 के इवेंट में स्पाउसेस कोई अलग सेपरेट एंगेजमेंट है, उस सेपरेट एंगेजमेंट में हमने उनके लिए शॉपिंग एक्सपीरियंस क्रिएट करने का प्रयास किया है और उसमें भारत की परंपरागत और ट्रेडिशनल जो चीज़ें हैं उनको दिखाते हुए जो कि मॉडर्न टाइम्स में यूटिलिटी यूज यूजफुल है, वो सबका सम्मिश्रण है।
मंत्री ने कहा कि प्राचीन काल से लेकर अभी तक भारत की यात्रा पर रोशनी डालने के लिए विशेष प्रदर्शनी भी आयोजित की गई है।
एक हमारी एग्जीबिशन है जिसको हमने नाम दिया है रूट्स टू रूट्स और मतलब जड़ों से लेकर रास्तों तक, और उसके माध्यम से जो हमारा 2000 ईसा पूर्व यानी आज से पाँच छः हजार साल पुराना दुनिया का सबसे पुराना रथ, वो एग्जीबिशन वहां से शुरू होती है।
लेखी ने कहा कि डिजिटल भुगतान में क्रांति लाने वाले यूपीआई के बारे में विदेशी प्रतिनिधियों को दिखाने के लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं।
खरीदारी के लिए उनके को फोन्स दिए गए हैं जिसमें थोड़ा पैसा अपलोड किया जाएगा और उस क्यूआर कोड के माध्यम से वो लोग अपना शॉपिंग कर पाएंगे, क्योंकि इन सबके खाते जो हैं भारत में नहीं हैं, तो जाहिर तौर पे वो खाते विदेश में रहने की वजह से फोन बैंकिंग संभव नहीं है, पर हमने अपनी यूपीआई का इस्तेमाल करते हुए जो फोन्स इनको दिए गए हैं उसके अंदर एक एक्सपीरियंस के तौर पे छोटा सा अमाउंट डाल के ताकि वो एक्सपीरियंस कर पाए कि किस प्रकार से यहाँ पर लोग शॉपिंग कर रहे हैं।
मीनाक्षी लेखी ने कहा कि प्रतिनिधियों को उनकी प्राथमिकताओं के हिसाब से विभिन्न प्रकार के भारतीय व्यंजनों का स्वाद लेने का मौका भी मिलेगा। लेखी ने कहा कि भारत एक मित्र राष्ट्र है जो वसुधैव कुटुंबकम के दर्शन में विश्वास करता है, जिसका मतलब दुनिया एक परिवार है।